नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Sach News नेटवर्क पे और मैं आपके साथ बोनी। दर्शकों, एक बड़ी खबर इस वक्त सामने आ रही है। आपको बताते चले, स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी द्वारा जो है आज जम्मू के कई इलाकों के अंदर रेड जो है इस वक्त चल रही है। जी हाँ, तकरीबन सोर्सेज से जो जानकारी हमारे पास पहुंची है, आज सुबह 10-11 के लगभग जो है आज स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी द्वारा रेड जो है वो स्टार्ट की गई है। जी हाँ, जम्मू के अलग अलग इलाकों की बात करें, बठिंडी की मैं बात करूं और बेली चराना के कुछ इलाकों की बात करें तो वहां पर स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो है फिलहाल रेड जो है वो कर रही है और इस रेड में स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की टीम, इसके साथ साथ जम्मू कश्मीर पुलिस मिल करके जो है इस रेड को कंडक्ट कर रहे हैं। और फिलहाल सोर्सेज से जो जानकारी हमारे पास पहुंची है इसमें आपको बताते चलें, आ, टेरर फंडिंग केस को लेकर, हवाला ट्रांजैक्शन को लेकर और इलीगल यूज ऑफ पासपोर्ट को लेकर कहीं ना कहीं ये रेड जो है वो चल रही है। हालांकि इसके ऊपर फिलहाल ऑफिशियल जानकारी अभी तक हमारे पास नहीं पहुंची है, लेकिन जो सोर्सेज जानकारी हमारे तक पहुंचा रहे हैं उसमें आपको बता दें ये जो मामला है, आ, स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी फिलहाल इस वक्त जम्मू के कई सारे इलाकों में रेड, आ, रेड जो है वो कंडक्ट कर रही है, जिसमें बठिंडी की बात करें, बेली चराना की बात करें या जम्मू के कुछ और इलाके हैं जहां पर फिलहाल स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की टीम्स जो है वहां पर पहुंची हुई है और घरों के अंदर तलाशी जो है वो चल रही है। इसके साथ स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के साथ साथ जम्मू कश्मीर पुलिस, आ, भी जो है इस रेड में उनका साथ जो है वो दे रही है। और फिलहाल अगर आपको बताते चले तो फिलहाल जम्मू कश्मीर पुलिस के एक जवान के, अ, जो एक पुलिस ऑफिसर है उनके घर में भी स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की टीम जो है फिलहाल पहुंची है, ऐसा सोर्सेज से हमें, अ, जानकारी जो है वो, अ, मिल रही है। और आपको बताते चले बेली चराना का जो एरिया है जो सतवारी पुलिस स्टेशन के, अ, अंडर आता है, वहां पर भी इस वक्त स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की टीम जो है फिलहाल पहुंची हुई है और अभी भी आ, ये जो रेड है फिलहाल चल रही है। और मल्टीपल लोकेशन में इस वक्त, आ, जम्मू के, आ, अलग-अलग जगहों की बात करें, जिसमें मैंने आपको नाम बताया, बठिंडी की बात करें या बेली चराना की बात करें, तो फिलहाल इन जगहों पर स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो है वो रेड कंडक्ट कर रही है। मामला क्या है, क्या कारण है इस रेड का, तो आपको बताते चले, आ, जो सोर्सेज से हमें जानकारी मिली है, आ, इसमें, आ, टेरर फ-, फंडिंग केस को लेकर और इसके साथ साथ हवाला ट्रांजैक्शंस को लेकर और इलीगल यूज ऑफ पासपोर्ट्स को लेकर ये रेड जो है फिलहाल जम्मू के अलग-अलग इलाकों में फिलहाल स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी द्वारा कंडक्ट की जा रही है। और इसके साथ साथ जम्मू कश्मीर पुलिस भी इस रेड में जो है, आ, स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के साथ, आ, दिखाई दे रही है और अलग-अलग इलाकों में अलग-अलग घरों में फिलहाल, आ, जो है ये रेड कंडक्ट की जा रही है। हालांकि जिन घरों में, आ, जो ये रेड कंडक्ट की जा रही है, उनके नाम ऑफिशियली अभी आ, सामने नहीं आए क्योंकि ऑफिशियली अभी जानकारी आना बाकी है, क्योंकि फिलहाल कुछ समय पहले ही ये रेड जो है वो शुरू की गई है और इस रेड में फिलहाल अभी स्टेट इन्वेस्टिगेशन की टीम और इसके साथ इसके साथ साथ जम्मू कश्मीर पुलिस के जवान भी जो है रेड कंडक्ट कर रहे हैं, घरों के अंदर है और किसी को आना या जाना जो है वो मना किया गया है, यानी किसी तरीके की मूवमेंट जो है वो घर के अंदर जो है वो बंद की गई है। जिन जिन जगहों पर रेड चल रही है सिर्फ घर के लोग और इसके साथ साथ स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की टीम और जम्मू कश्मीर पुलिस के ऑफिसर जो हैं वो जो है वो घर के अंदर मौजूद हैं और बाकी लोगों को अंदर आने से जो है वो मना किया गया है। ना कोई बाहर जा रहा है, ना कोई अंदर जा रहा है। ऐसी जानकारी जो है हमारे पास पहुंची है और फिलहाल इस रेड को लेकर जो भी जानकारी होगी आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि फिलहाल अभी अभी ये रेड जो है वो शुरू की गई है। और इसमें आपको बता दें जो जानकारी सोर्सेज के हवाले से हमारे पास पहुंची उसमें ये भी बताया जा रहा है कि कुछ घर, जिन घरों में ये रेड चल रही है उसमें एक घर जो है एक कॉप का भी है, यानी कि एक पुलिस ऑफिसर का भी घर जो है वो उस वक्त है जिस घर में फिलहाल स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की टीम और जम्मू कश्मीर पुलिस के जवान पहुंचे हुए हैं और वहां पर भी रेड जो है वो कंडक्ट की जा रही है। और इस रेड के अंदर क्या कुछ रहा और क्या कुछ इस रेड को लेकर जानकारी जो है वो सामने आई वो जरूर हम आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। लेकिन क्योंकि अभी कुछ समय पहले ही ये स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी द्वारा रेड जो है वो शुरू की गई है, रेड कंडक्ट की गई है और जम्मू कश्मीर पुलिस के जवान भी जो है इस रेड में स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की टीम के साथ नजर आ रहे हैं। और मामला क्लियर है, हवाला ट्रांजैक्शन को लेकर, टेरर फंडिंग केस को लेकर और इलीगल यूज ऑफ पासपोर्ट को लेकर ये रेड जो है इस वक्त चलाई जा रही है। और क्या कुछ इस रेड में होगा वो अभी आना बाकी है, क्योंकि रेड अभी भी जो है वो चल रही है। तकरीबन आज सुबह ही 10-11 के लगभग स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की टीम जो है वो हरकत में आई और उसके बाद जम्मू के अलग अलग इलाकों में फिलहाल ये रेड जो है वो कंडक्ट की जा रही है। यानी कि अब उन लोगों को नहीं बख्शा जाएगा जो टेरर फंडिंग में जो है वो इन्वॉल्व हैं, आतंकियों की, दहशतगर्दों की जो कहीं ना कहीं किसी तरीके से मदद कर रहे हैं, जहां उनको फाइनेंस या शेल्टर प्रोवाइड कर रहे हैं, उन लोगों को अब बख्शा नहीं जाएगा। जैसे कुछ समय पहले भी लगातार हम आप तक अपडेट पहुंचाते हैं, जानकारी हमने आप तक पहुंचाई थी कि जम्मू कश्मीर पुलिस की तरफ से और सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से एक वॉर जो है वो चलाया जा रहा है और एक मोटिव जो है उनका यह है कि 2024 ये जो नया साल शुरू हो चुका है, इस नए साल में आतंकियों को जो है वो जम्मू कश्मीर से खदेड़ना है, आतंक को जम्मू कश्मीर से खत्म करना है और उन लोगों को भी कहीं ना कहीं सलाखों के पीछे करना है जो लोग कहीं ना कहीं आतंकियों की उनके प्लान्स में, उनके मंसूबों में उनकी मदद करते हैं, उनका भी जो है सलाखों के पीछे जो है वो करना है और उसी को लेकर स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जो है लगातार काम कर रही है। इससे पहले भी काफी ज्यादा रेड जो है वो स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी द्वारा चलाई गई और आज सुबह ही जम्मू जम्मू कश्मीर पुलिस और इसके साथ साथ स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी मिल करके जम्मू के अलग अलग कोनों में रेड कर रही है। बठिंडी में इस वक्त रेड चल रही है। बेली चराने के इलाकों में कई सारे अलग अलग घरों में फिलहाल इस वक्त रेड चल रही है, जो जानकारी हमारे पास पहुंची है। और वहां पर किसी भी व्यक्ति को अंदर आने के लिए जो है वो मना किया है, किसी व्यक्ति को अंदर जाने नहीं दिया जा रहा। जो लोग अंदर हैं उनको बाहर आने का, बाहर जो है वो नहीं जाने दिया जा रहा। लेकिन फिलहाल स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की टीम और जम्मू कश्मीर पुलिस इस वक्त हरकत में नजर आ रही है और उन लोगों को अब कहीं ना कहीं नहीं बख्शा जाएगा जो आतंकियों की उनके प्लान, उनके मंसूबों में कहीं ना कहीं मदद करते हैं। फिलहाल ये रेड शुरू हुई है। इस रेड में क्या कुछ होगा, क्या कुछ इस रेड को लेकर सामने आएगा, वो हम आप तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करेंगे। लेकिन फिलहाल आप इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और अपना व्यू भी कमेंट सेक्शन में जरूर रखिएगा। और अगर आप सच, आपने Sach News नेटवर्क जेएनके को अभी फॉलो नहीं किया है, जल्दी से आप इस पेज को फॉलो करिएगा कि जम्मू कश्मीर की हर एक जानकारी जो है हम आप तक पहुंचाते रहें। नमस्कार।